स्विगी जो है जोमैटो की तरह फूड डिलीवरी का वर्क करता है, है ना? आपका दिमाग उसमें आ गया। दूसरा एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगा, तो दो बधाइयाँ आपको मुझे देनी पड़ेगी, मैं आपको एक बधाई दूंगा। अब आपको ये दो बधाई कैसी कैसी हैं भैया? देखो सर, सबसे पहले सबको मनसा है कि भैया वो कह रहे हैं कि उनका जो फूड डिलीवरी का जो बिजनेस है अगले पाँच साल के अंदर दूसरा जो इनका बिजनेस है उसे वो पीछे कर देगा। तो ये निर्णय भी सब, अगर आप देखें जोमैटो का भी जब IPO आया था तो हमें पता भैया फूड डिलीवर कंपनी है, फिर ब्लिंकिट की चीज़ें और बेहतर अच्छी तरीके से होती गई, फिर धीरे धीरे आपको देखने को मिला इसने और कारोबार को। एक चीज़ मैं और बताने वाला हूँ, इसको आप बड़े ज्ञान से बड़े ध्यान से समझना कि कोई भी कंपनी का एक अच्छा अनुभव उनके कस्टमरों को मिला जाए। ये न्यूज़ छोटी लग सकती है पर इस न्यूज़ में बहुत कुछ छुपा है, क्योंकि इससे पहले सीसी दौरान एक चीज़ बताई है कि भैया ये साल जो है बहुत अच्छा निकला है।
के दौरान
देखो सर, अब आप सोच रहे होंगे सर अभी दो हफ्ते से तो गिरावट थी, साल कैसे अच्छा निकला है। दिवाली का जो पूजा आज हाँ आज करें या करें, देखो सर भगवान की पूजा तो जब मर्जी करो। अगर कोई कह रहा है दो है तो वैसे तो आज हम मना रहे हैं, मैं आपको और मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है Sarthak Bazar Se। देश का छठा सबसे बड़ा IPO आने वाला है स्विगी का, उसका क्या बिजनेस मॉडल है वो आपको पता ही है। पर एक चीज़ और है जो कंपनी के सीईओ बोल रहे हैं, उस बारीकियों को समझेंगे और देखेंगे कि जिस बिजनेस के ऊपर उनकी मंशा है कि भैया वो कह रहे हैं कि उनका जो फूड डिलीवरी का जो बिजनेस है अगले पाँच साल के अंदर दूसरा जो इनका बिजनेस है उसे वो पीछे कर देगा। तो ये निर्णय भी समझेंगे, उनका जो निर्णय इस तरीके का है वो बोल रहे हैं, विचार कर रहे हैं, क्या वो बिजनेस वाकई ही लाभदायक है या नहीं है, उसके बारे में बातचीत करेंगे। बात करेंगे ओला की नई रणनीतियों का, क्योंकि उसके पास जो ब्रांड के जांच के दायरे चल रहे हैं, शिकायतें चल रही है, उसके ऊपर उसने क्या नया कदम उठाया उसके ऊपर बात करेंगे। कौन से व्यक्ति ने आगे हमें बाज़ार में सतर्क रहने के लिए अंदेशे दिए हैं वो आज हम बात करेंगे। और सुजलॉन एनर्जी का शेयर पचास रुपये तक भी आ सकता है, इस बारे में भी आज हम चर्चा करेंगे, किस ने ये चीज़ें बोली हैं। सारी चीज़ न्यूज बेस है, उन विधियों को आपको समझना है और वहाँ से हमें एक ऐसी प्रतिक्रिया देखनी है कि क्या हमारी चीज़ें किस बोल से क्या निकलती है, यानी अगर कुछ काम है तो उस काम की वैल्यू क्या है, या किसी ने कुछ बोला उसकी वैल्यू क्या है, तो वो समझने का हमारा यहाँ पर एक प्रयास है। उस प्रयास के लिए हम आगे बढ़ने की तैयारी के साथ हैं।
देखो सर, दो बधाइयाँ आपको मुझे देनी पड़ेगी, मैं आपको एक बधाई दूंगा। अब आपको ये दो बधाई कैसी कैसी हैं भैया? देखो सर, सबसे पहले सबको हाथ जोड़कर दिवाली की शुभकामनाएं। इस दिवाली में आप फिर से और उमंग के साथ अगले साल की तैयारी करेंगे और कहीं ना कहीं हम जो हम लालच को मारते आए हैं, काम को समझते आए हैं, उस पर फिर से अमल करेंगे और किसी की टिप्स में, किसी के टारगेट में नहीं काम करना है, हमें बचना है और हमें सिर्फ बाजार की रणनीतियों को समझकर ही वर्क करना है, अपनी एनालिसिस को सबसे आगे करना है ना। तो इस दिवाली में ये प्रण हम फिर से लेने वाले हैं। ये तो एक बधाई होगी जो मैंने आपको भी दे दी, आपने मुझे दे दी। अब आपको दूसरी बधाई मुझे देनी पड़ेगी क्योंकि आज मेरा जन्मदिन है। 31 अक्टूबर 2024 को मेरा आज बर्थडे है और ये पहली बार हुआ है कि दिवाली के इस शुभ मुहूर्त पे ये चीज़ें हुई हैं। वैसे सर दिवाली इस बार दो बार मनाई जा रही है। काफ़ी लोगों ने मेरे से पूछा दूसरे चैनल पर कि दिवाली का जो पूजा आज हाँ आज करें या कल करें। देखो सर, भगवान की पूजा तो जब मर्जी करो। अगर कोई कह रहा है दो है तो वैसे तो आज हम मना रहे हैं, मैं आपको बता दूं आज हम मना रहे हैं। वैसे कल जो शेयर बाजार बंद रहेगा 6 से 7 बजे तक, कल एक मुहूर्त है जो आपको पता ही है। तो ज़रूरी नहीं कि अगर आप इस चीज़ को मिस कर दें कि भैया कल की वजह से और आज ना करें, क्योंकि काफ़ी लोगों के अलग-अलग मत हो रहे हैं पूजन के, तो हम आज भी करेंगे और हम कल भी करेंगे, है ना। तो पूजा हम करेंगे तो और हमारे लिए फ़ायदेमंद हो भैया। अगर बाई चांस कल की दिवाली है तो उसका पुण्य हमें कल भी मिल जाएगा, और आज की अगर दिवाली हम ना मनाएं और मान लो आज ही भगवान के कुछ चीज़ों के अनुसार हो, तो फिर वो भी हमारे से मिस हो जाएगा। इसलिए हम आज भी मना रहे हैं और हम कल भी मनाएंगे, ये मैंने आपको बता दिया है ना। तो आज मेरा बर्थडे है सर, और सबको उस जन्मदिन की आपको बधाई देनी है, अपना आशीर्वाद देना है, बधाई नहीं देनी, आपको आशीर्वाद देना है कि जिस कार्य पे हम सब चल रहे हैं उस कार्य पर हम आगे बढ़ते हैं। जितनी भी कठिनाइयाँ हमारे साथ अभी बीते दिनों 15-20 दिन से हो रही हैं उसको हम निपटाते जाएं। बस आप ये चीज़ें थोड़ा सा आशीर्वाद दीजिए। और आज मैं बयालीस साल का पूरा हो गया हूँ सर, 42 ईयर के हमने कंप्लीट कर लिए हैं और अब हमारी 43 नई जर्नी चलेगी। अब आध्यात्मिक जर्नी चल रही है हमारी, 4 और 3 7, 7 नंबर आध्यात्मिक का होता है। और आज का अगर मैं आपको बता दूं तो वैसे आपको पता ही है कि मेरा मूलांक 4 है और मेरा भाग्यांक 7 है, है ना। तो एक ऐसा नंबर होता है जो 4 और 7 एक पूरा कंप्लीट चीज़ें बन जाती है। इसके बारे में मैं आपको दो चैनल पर बताऊंगा ना, ये भी आपको थोड़ा सा मेरे ऊपर विशेष ध्यान देना। सर कोटक महिंद्रा बैंक के संस्थापक जो हैं उदय कोटक जी, उन्होंने इंटरव्यू के दौरान एक चीज़ बताई है कि भैया ये साल जो है बहुत अच्छा निकला है। देखो सर, अब आप सोच रहे होंगे सर अभी 2 हफ्ते से तो गिरावट थी, साल कैसे अच्छा निकला है।
आप पिछली चीज़ें उठाकर देखो, जो शेयर मैं आपको ये चीज़ें पहले बता चुका हूँ, ये बड़े-बड़े लोग अब बता रहे हैं आपको। मैंने आपको क्या कहा था कि जब भी किसी कंपनी के अंदर हमारी विशेषताएं जाएं, उसका लो भी देख लें, उसका हाई भी देख लें, और अगर आप उसका लो देखेंगे आप पाएंगे अभी भी शेयर दो दो तीन तीन गुना ऊपर ही हैं, देख लेना आप उठाकर। तो साल सबका अच्छा निकला है और, और मुझे लगता है इस साल सबने पैसा भी कमाया होगा, भले चाहे कम कमाया होगा, कमाया जरूर होगा। पर ये एक हफ्ते की जो गिरावट से लोग सोच रहे हैं सर ये उदय कोटक जी कह रहे हैं कि कैसे साल अच्छा निकला है। भैया सच में साल अच्छा निकला है, आप उठाकर देखिए जो रैली तेजी की थी और जिसमें रैली में हम सोच रहे थे कि भैया बाजार ऊपर आ गया, बबल हो गया, गिर जाएगा, वो हो जाएगा, उसके बाद भी बाजार भाग रहा था, तो वहाँ तो कमाने के मौके थे ना भैया। अच्छा, अब उनकी सलाह क्या है? अब उनकी ये सलाह है कि हर एक चीज़ को एक जैसा सोचकर ही आगे ना बढ़े, थोड़ा संभल जाएं, अपने निवेश पोर्टफोलियो का आंकलन करें, अच्छी चीज़ों को जोड़ें, हर एक के साथ एक जैसा बर्ताव ना करें। मतलब हर एक सेक्टर की चीज़ों को एक जैसा चीज़ समझ करना चले भैया आज ये भी चलेगा वो भी चलेगा, जैसे पिछले साल से सारी चीज़ें हो रही थी, तो ये कभी भूल नहीं करनी है, सावधानी बरतनी है। और आपको समझना है कि ये साल तो जैसे ही अब अक्टूबर दिसंबर नवंबर दिसंबर निकल जाएगा, फिर आपको अपनी सोच-बूझ से सेक्टर वाइज आंकलन करना है कि हर एक चीज़ के ऊपर दिमाग नहीं लगाना है कि भैया पिछले बार चला तो अब भी ये चल जाएगा। उनकी एक सलाह है, उन्होंने दी है, इस बात को आपको समझना है क्योंकि ये न्यूज़ में आई है और जो चीज़ न्यूज़ में आती है भैया इंपॉर्टेंट हो जाती है, आप ये समझ कर चलना। देखो सर, ओला के ऊपर आपको पता ही है, पहले सीसीपीए के द्वारा जो एक शिकायत वाली उनको एक नोटिस मिला था, जिसके अंदर काफ़ी लोगों ने अपनी शिकायतें सीसीपीए के दफ्तर में जमा कराई थी और फिर वो एक नोटिस जो है ओला की तरफ गया था कि भैया आप अपने कस्टमरों का विशेष ध्यान नहीं दे रहे हैं, उनकी जो चीज़ें उनको पूरा नहीं कर रहे हैं। उसके बाद ओला ने जो सीसीपीए के द्वारा जो उनको शिकायत मिली थी उसका 99% समाधान कर दिया था। ये एक पॉजिटिव संकेत ओला ने हमें दिया था। ये बातें पुरानी हो गई है, पर यहाँ पर ओला ने 99% अपने चीज़ों का समाधान किया। इससे एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, अगर ये जो शिकायतें आ रही हैं, इस शिकायतों को इन्होंने 99% पूरा कर दिया, अब इनके और भी तो जो ब्रांड के द्वारा सामान बिकता है उनके अंदर भी तो प्रॉब्लम आ सकती है। अब उनकी भी तो उसको समीक्षा करनी है कि भैया जो शिकायतें पहले आई हैं, क्योंकि जो न्यूज़ आ रही है उसके अंदर लिखा है कि ओला का ईवी ब्रांड जो है, जो शिकायतों के चीज़ों के साथ भी बीच में रहा है, उसको देखते हुए ओला ने करीब 50 केंद्र और जोड़ लिए अपने साथ, है ना, 50 ऐसे केंद्र जोड़ लिए हैं जहां पर ये अपनी जो कस्टमर होते हैं उनकी सेवाओं के लिए अच्छा वर्क करेगा और सेवा नेटवर्क जोड़ लिया है इसने बड़े, और 500 तकनीशियनों की भर्ती कर ली है ताकि जो इसके कस्टमर हैं उनके जो भी प्रॉब्लम है उसका समाधान बेहतर ढंग से किया जाए और एक अच्छा अनुभव उनके कस्टमरों को मिला जाए। ये न्यूज़ छोटी लग सकती है पर इस न्यूज़ में बहुत कुछ छुपा है, क्योंकि इससे पहले सीसीपीए की जो एक शिकायत वाली चीज़ों के साथ नोटिस मिला उसकी 99% इन्होंने समाधान किया, उस पर जल्दी एक्शन लेते हुए इन्होंने 50 और नेटवर्क सेवाओं के केंद्र जोड़ लिए और 500 इन्होंने और नियुक्तियां इस तरीके से कर ली ताकि सर्विस के अंदर कोई प्रॉब्लम ना आए। तो ये एक बढ़ता कदम जो देखने को मिल रहा है ये ओला की तरफ देखने को मिल रहा है। देखो सर, एक चीज़ मैं आपको बताऊं, अगर अपनी ओला अपनी गुडविल को बेहतर नहीं करेगा, जितनी भी चीज़ें आजकल तो सोशल मीडिया का समय है, कोई भी कोई नया प्रोडक्ट लाएगा वो ख़राब हो जाएगा, अगर वो कंपनी उसको सही नहीं करती है तो वो सोशल मीडिया में उसको ऐड करेगा और ये चीज़ें क्या होती हैं, जल्दी हाईलाइट हो जाती हैं। ध्यान रखना कि कोई अच्छे ब्रांड की चीज़ें अगर आपको सड़क पर उस पर कुछ अलग सी चीज़ें देखने को मिले तो वो ज़्यादा वायरल हो जाएगी। इसलिए भी कंपनी बचती है कि भैया अपने कस्टमरों को सही ढंग से आगे की तरफ बढ़ाते जाए। मैंने आपको कहा कि ये अपनी क्वार्टर दर क्वार्टर सेल्स बढ़ा रहा है और अब इसका क्वार्टर टू कब आएगा ये अभी पता बिल्कुल भी नहीं है, तो उस और भी आपका ध्यान देना चाहिए। ओला का ये कदम जो 50 केंद्र और 500 इसने जो नियुक्तियां कर ली हैं, इसकी बेहतर कदम, और ये तब की है जब ये ज़्यादा से ज़्यादा इस पर शिकायतें आ रही थी, तो ये बढ़ते कदम की ओर एक दृष्टि हमें दिखाता है। देखो सर, आपको एक चीज़ मैं और बताने वाला हूं, इसको आप बड़े ज्ञान से बड़े ध्यान से समझना कि कोई भी कंपनी का IPO आ सकता है ना भाई, कोई भी कंपनी SEBI के नियमों के अनुसार अपना IPO ला सकती है। माध्यम क्या होता है कि वो जनता के पास अपने काम की चीज़ों को बताकर और जनता के द्वारा पैसा इकट्ठा करके IPO के माध्यम से अपने वर्क पर लगाती है, काम पर लगाती है। तो उससे आपको देखना भाई पहले उस कंपनी का वर्क क्या है, उस कंपनी की दिशा क्या है, ये आपको समझकर चलना पड़ेगा। ज़ोमैटो को अगर आप देखें, ज़ोमैटो का भी जब IPO आया था तो हमें पता भैया फूड डिलीवर कंपनी है, फिर ब्लिंकिट की चीज़ें और बेहतर अच्छी तरीके से होती गई, फिर धीरे धीरे आपको देखने को मिला इसने और कारोबार को बढ़ाया और अपने साथ टिकट का कारोबार भी जोड़ लिया, जहां पर इसने पेटीएम का एक टिकट का कारोबार को अपने साथ जोड़ा। अब क्या चीज़ जुड़ गई है यहाँ पर, देखो सर, पहले ज़ोमैटो को आप समझते थे कि भैया एक तरफ से दूसरी तरफ खाना ले जाने वाले वर्क कर रहा है, फूड डिलीवर का ये वर्क कर रहा है, तो ये उसका एक ऐसा काम हो गया जहां पर तुरंत अपनी चीज़ों को पूर्ति के लिए कस्टमर खाने की चीज़ें करता था। पर कभी-कभी ये देखने को मिलता है भाई कच्चा खाना भी तो चाहिए ना, कि भाई किसी को चावल की ज़रूरत पड़ गई, किसी को दाल की ज़रूरत पड़ गई, भैया हम बाद में बना लेंगे, पर हमें भी तो एक ऐसी चीज़ चाहिए कि हम राशन की दुकानों पर जो हम चीज़ें जाते थे लेने के लिए उससे हमें छुटकारा मिल सके, और वो उस समय से पहले जो हम दुकान पे जाएंगे फिर हम घर पे आएंगे। तो उसका काम पूर्ति करने के लिए किराना की चीज़ों के साथ इनकी ब्लिंकिट थी, जिसने बेस्ट वर्क किया है, ठीक है। उसके बाद अब इनका टिकट का कारण, इसी तरीके से अगर एक कंपनी एक ही काम पर डिपेंड रहेगी तो ये आप समझना आगे जाकर उस काम को कितना बढ़ा सकती है, कितना उसका एक ग्रोथ है, है ना। और भी कंपनी उसमें वर्क करती है, इसलिए कंपनी को अपने साथ कुछ कुछ चीज़ें जोड़नी पड़ती है। यही बात लागू होती है आपके पोर्टफोलियो में, आपके अपने अपने जीवन में, कि आप अगर सिर्फ जॉब पर डिपेंड हैं, आप सिर्फ अगर शेयर बाजार पर डिपेंड हैं, आप सिर्फ कोई और कार्य पर डिपेंड हैं, तो ये आपका एक कार्य नहीं होना चाहिए, आपके कम से कम दो तो होने चाहिए और चार भी होने चाहिए आपके पास, है ना। फिर जब तीन चार नहीं हो तो फिर दो तो होने चाहिए आपके पास। समझ कर चलना, एक से वर्क आपका सिर्फ ज़रूरत पूरी हो सकती है, दूसरे से आपकी चीज़ों का अच्छा करके सेविंग हो सकती है, जी अच्छी हो सकती है। तो आप जितनी ज़्यादा ग्रोथ अपने ऊपर करेंगे, भले ही कम पैसा आ रहा हो, तो उससे अच्छी तरीके से। काफ़ी लोग सर शेयर बाज़ार के अंदर आते हैं कि भैया नहीं नौकरी छोड़ दूंगा, शेयर बाज़ार से कमा लूँगा, अब ये इतने दिनों से बाज़ार गिर रहा है, क्या कोई कोई कौन कमा रहा है भैया, कौन प्रॉफिट कमा रहा है? मैंने तो नहीं कमाया एक दो हफ्ते से कुछ भी प्रॉफिट, मैं आपको बता दूं। कौन ऐसी गिरती हुई मार्केट में प्रॉफिट कमाएगा, आप मुझे ये बताओ। तो ये भी तो समय हमारे सामने आएगा। हाँ, वो डिविडेंड वाली जो चीज़ें होती हैं वो हमें कमा कर देती है। तो ये आज इतनी बड़ी चीज़ें मैं क्यों बता रहा हूँ, देखो सर, स्विगी जो ला रहा है अपना IPO, और ये देश का छठा सबसे बड़ा IPO होगा। ये आपको 6 नवंबर को इसका IPO खुलता हुआ देखने को मिलेगा। इसका जो मूल्य हो तीन सौ इकहत्तर रुपये से तीन सौ नब्बे रुपये प्रति शेयर का होगा और करीब कंपनी इसके अंदर नए शेयर जो जारी करेगी करेगी चार हज़ार चार सौ निन्यानवे करोड़ नए शेयर जो ये जारी करेगी और बाकी जो शेयर ये लाएगी वो होगा OFS के माध्यम से चीज़ें ये करेगी। इस तरीके से कंपनी करीब IPO के माध्यम से ग्यारह हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए जुटाएगी। कितना? ग्यारह हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए जुटाएगी। अब आपको समझना है कि आप देख रहे हैं कि स्विगी जो है जोमैटो की तरह फूड डिलीवरी का वर्क करता है, है ना? आपका दिमाग उसमें आ गया। दूसरा एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगा, स्विगी जो है जोमैटो की तरह फूड डिलीवरी का वर्क करता है, है ना? आपका दिमाग उसमें आ गया। दूसरा एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगा, Quick Commerce यानी कि क्यू कॉमर्स, जैसे ई कॉमर्स होता है ना, ऐसे तरीके से क्यू कॉमर्स होता है। ई कॉमर्स का मतलब होता है कि जैसे अमेजोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, ये क्या करते हैं, इनसे अगर आप ऑर्डर इनको देते हैं तो आपका सामान या तो पूरे दिन में या फिर अगले दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, सात दिन तक की ये चीज़ें होती है, ई कॉमर्स के तहत आता है। Quick Commerce भारत के अंदर बहुत पंख सा फैलाता जा रहा है। थोड़ा सा थोड़ा सा उदाहरण करके समझेंगे तो चीज़ें हमें समझ में आ जाएगी। दोस्तों ई कॉमर्स का आपको पता लगे हमने कोई ऑर्डर लिखवाया एक दिन या उससे दो दिन, तीन दिन, चार पाँच दिन पे मिल सकता है, लेकिन क्यू कॉमर्स का मतलब होता है कि जल्दी से जल्दी कस्टमरों को चीज़ें प्रोवाइड करना। अभी ऑर्डर लिखवाया तो दस मिनट बाद, बीस मिनट बाद, तीस मिनट बाद, आधे घंटे बाद, एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, ये दायरे के अनुसार Quick Commerce जो है पंख फैलाता जा रहा है। अब इसके अंदर स्विगी एक फूड डिलीवर कंपनी है, वो तो चलो हो ही जाता है, लेकिन उसके द्वारा इसके एक और एक और इसका काम है जो है स्विगी इंस्टामार्ट। इसके अंदर ये किराना का जो सामान होता है ये Quick Commerce के द्वारा उस काम को करता है, उसको भी ये बढ़ाएगा। देखो सर, IPO का माध्यम स्विगी के माध्यम से ये IPO ला रहे हैं जो ग्यारह हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ का होगा, पर ये अपने Quick Commerce बिजनेस को काफ़ी बढ़ाने की सोच रहे हैं। और ये कह रही है कंपनी कि आगे जाकर पाँच साल के अंदर Quick Commerce जो है यानी Quick Commerce जो है इसके फूड डिलीवरी बिजनेस को पीछे छोड़ देगा। बहुत बड़ी बात बता रहा हूं मैं अभी। और अभी भी अगर एक चीज़ आप समझे कि इसकी फूड डिलीवरी का जो बिजनेस है उसका 40 परसेंट इसका Quick Commerce का जो बिजनेस है वो 40 परसेंट की अभी भी ग्रोथ कर रहा है, काम कर रहा है उसके अंदर। कंपनी क्या चाह रही है कि अपने Quick Commerce के बिजनेस को बढ़ाने की सोच रही है और उसकी ज़्यादा से ज़्यादा मंशा इस ओर है, क्योंकि देश के अंदर अब देखो सर एक चीज़ मैं आपको बताऊं, आप कभी रिलायंस के मार्ट में चले जाना, स्मार्ट बाज़ार में चले जाना, और कभी आप किसी किराना की दुकान पर चले जाना, आपको किराना की दुकान पर रेट टू रेट सामान मिलेगा। शायद हो सकता है आपकी और ख्याति अच्छी हो, गुडविल अच्छी हो, दो तीन रुपये कम कर दे। एक बार रिलायंस स्मार्ट बाज़ार जाके देखना आप, 200 वाली चीज़ डेढ़ सौ तक भी मिलती हुई देखने को मिल जाएगी आपको। आप एक बार चेक करके आना, बहुत कुछ स्मार्ट बाजार के अंदर है कि अगर किसी कंपनी की एक्सपायरी नज़दीक आ रही है तो वो उसके रेट भी कम कर रही है। इसी तरीके से ये बल्क में सामान लेते हैं, पर एक आपकी जो परचून की दुकान है उनका एक साम्राज्य जो है वो विलुप्त सा होता हुआ मुझे दिख रहा है, क्योंकि अगर Quick Commerce के ऊपर वर्क होगा और उस रेट पर होगा जो रेट हम तेल खर्च के बाहर जाते हैं उससे भी कम पर होगा, तो हर एक व्यक्ति इस तरीके के ऑर्डर करेगा। वो चाहे एक किलो दाल मंगाए तब भी उसे वही रेट पड़ रहे हैं, चाहे वो दस किलो दाल मंगाए या पूरे घर का राशन मंगाए, और फिर कंपनी उसके अंदर पॉइंट्स भी देती है, है ना। रिलायंस में तो मुझे पॉइंट मिलते हैं और वो आपको घर बैठे बैठे मिल रही है। जोमैटो का ब्लिंकिट बेस्ट वर्क कर रहा है। और Quick Commerce के बारे में आपको बताऊं, बड़ी बड़ी कंपनियां जैसे जोमैटो होगी, स्विगी होगी, जेप्टो होगी, एक दो कंपनियां और हैं, भारत के अंदर अपनी इस प्रणाली की ओर चल रही हैं। Quick Commerce यानी कि 10 मिनट, 20 मिनट, आधे घंटे, एक घंटे, दो घंटे के अंदर आपका सामान आपके पास पहुंचना।
ये बिजनेस मॉडल मुझे तो आगे की प्रति काफ़ी उज्ज्वलता की ओर दिख रहा है। तो स्विगी का अगर IPO आ रहा है तो फूड डिलीवरी की चीज़ें मत समझें, उससे कंपनी अपनी Quick Commerce की चीज़ों को बेस्ट बनाने के चक्करों में, और पूरा विस्तार से बता दिया मैंने आपको, किस किस को ये चीज़ें समझ में आई है कृपया एक बार मुझे बता देना। तो वेट कीजिए, 6 नवंबर का 371 से 390 रुपए के बीच प्रति शेयर की चीज़ें होंगी और 11,327 करोड़ का इनका IPO आ गया, जो देश का छठा IPO है, और कंपनी फूड डिलीवरी के माध्यम से अपनी Quick Commerce के बिजनेस को बढ़ाने की सोच रहा है। भैया अभी बहुत कम है देश के अंदर, और जब ये चीज़ें बढ़ जाएंगी तो जब कंपनी के लिए भैया 5 साल के अंदर हमने इसके अंदर काफ़ी ग्रोथ देखनी है, पीछे छोड़ देंगे हमने फूड डिलीवरी की चीज़ों को, आगे ये होगा, आगे ये होगा, क्योंकि किसी के पास इतना टाइम नहीं है बाहर जाए, बच्चे बाहर काम कर रहे हैं, पहले तो बच्चे लाते थे, बच्चे बाहर करें, माँ बाप नहीं जाते, ऑर्डर कर दिया, घर पे सामान आ गया। खाना अलग चीज़ है और कच्चा खाना अलग चीज़ है, तो उसके बारे में मैंने आज आपको समझाया। तो IPO लेने से पहले उसकी रणनीति अगर हम समझ लें, बेस्ट हमारे लिए हो जाएगा। तो यहाँ से आज हमने स्विगी को तो समझा, पर स्विगी के साथ साथ बिजनेस की ग्रोथ और किस बिजनेस पे आगे वर्क होगा, यहाँ ई कॉमर्स, क्यू कॉमर्स और फिर जोमैटो के 3 बिजनेस भी आज हमने समझे, जो एक ब्लिंकिट के साथ कर रहा है, एक फूड डिलीवरी के साथ कर रहा है, दूसरा अपने टिकट के कारोबार के साथ कर रहा है। चीज़ें आसान होती जाएंगी तो उसके अंदर एक ग्रोथ भी हमें देखने को मिलती है। चल तो ऐप के द्वारा ही रही हैं सारी चीज़ें। अच्छा, क्या है कि जब सुजलोन एनर्जी का शेयर ऊंचाइयों तक जा रहा था तब आपको ऐसी न्यूज़ देखने को मिल रही थी कि ये तो 100 पे जाएगा, 110 पे जाएगा, 90 पे जाएगा, 81 पे जाएगा। अच्छा, जब भी आपने मेरी सुजलोन एनर्जी के ऊपर वीडियो देखी है तो मैंने आपको हर बार एक ये चीज़ तो ज़रूर बोली है कि भारत का लक्ष्य 2030 का 500 गीगावाट का है और suzlon Energy के पास इतना ऑर्डर है कि वो आगे जाकर उस पर वर्क करेगा, तो उसको समय चाहिए उस चीज़ के लिए। कंपनी ने भी कहा था हमें समय चाहिए आगे की प्रतिक्रिया को अच्छा करने के लिए। सरकारी खेमे से जो एनटीपीसी से एक अच्छा खासा ऑर्डर मिला है, फिर कहीं कहीं कंपनी से ऑर्डर मिला है, तो इसकी ऑर्डर बुक को वो बढ़ा रहा है। भले ही कंपनी के पास अच्छे खासे ऑर्डर हो, कंपनी की आगे की दिशा बहुत अच्छी हो, पर अक्षय ऊर्जा समाधान प्रदाता जो एक कंपनी है suzlon Energy, एक जो है वेंचुरा सिक्योरिटीज़ की नज़र पड़ी और उसने कहा कि ये शेयर पचास रुपये तक भी आ सकता है और बेचने की उन्हें चीज़ें बताई हैं। वो कह रहे भले ही इसका काम अच्छा है, और उन्होंने ये भी कहा है कि इसकी जो चीज़ें हैं, इसकी जो मांग है तीन से चार साल तक बेहतर है। तो यहाँ पर क्या हो गया, अभी 2024 चल रहा है, उन्होंने कहा तीन से चार साल, और अगर तीन से चार साल अगर आप इसमें जोड़ें तो 24 में जोड़ें तो 2028 हो जाता है, और उसके बाद अगर हम देखें तो 2030 हो जाता है। तो इस तरीके की जो भी एनालाइज कर रहे हैं मेरे हिसाब से सही हो सकती है, क्योंकि लक्ष्य तो 2030 का है।
उससे पहले काफ़ी चीज़ों में उतार चढ़ाव आते हैं, ये आप ध्यान रखना। किसी की शादी होगी, मान लो छः महीने पुरानी डेट हो गई, तो जब लड़का लड़की से बात करता है कभी ना कभी लड़ाई तो हो ही जाती है, फिर भी शादी हो जाएगी। वही चीज़ है कि ये जो बड़े बड़े लोग एनालाइज करते हैं, फिर कहते हैं पचास पे आएगा, या इससे पहले किसी ने कहा था इक्यासी रुपये में जाएगा, एट्टी वन पे जाएगा, और आज भी थोड़ा सा निगेटिव देखने को आपको शायद मिल रहा है ये suzlon Energy. उन्होंने क्या कहा है कि कंपनी का काम अच्छा है और तीन से चार साल तक मांग को पूरी करने के लिए वर्क करता जाएगा, फिर भी जो इसका अभी प्राइस चल रहा है वो उनको अच्छा नहीं लग रहा है। वो कह रहे हैं कि पचास रुपये तक के आ सकता है, अवधि में ये टिकाऊ नहीं रह पाएगा। और एक बात और मैं बता दूं, ये पचास रुपये अभी के लिए नहीं कहा उन्होंने, उन्होंने कहा है चौबीस महीने के चीज़ों के साथ, आज से चौबीस महीनों की चीज़ों के साथ आ सकता है उनके द्वारा। भैया मैं जो भी बता रहा हूँ ना, सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मैं कभी नहीं कहा आपको ये टारगेट वो टारगेट, पर ये वेंचुरा जो सिक्योरिटीज़ ने एक न्यूज़ दी है, ये तो सोचने वाला विषय बन जाता है, क्योंकि इसी शेयर को हम सौ दो सौ में भी देख रहे हैं और कुछ लोग इसके काम को भी समझ रहे हैं। बीच बीच में कुछ भी उजाले कभी भी आ सकते हैं। इससे पहले इसके रिजल्ट में उजाले आए, अगले दिन फिर वो उजाले देखने को नहीं मिले हैं। तो कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ साइकोलॉजी भी तो हमें समझनी पड़ेगी बाजार की। देखो कब तक के उलझते रहेंगे, वो कहेगा ये खरीद ले हम खरीद के बैठ जाएंगे, वो कहेगा ये खरीद ले हम खरीद के बैठ जाएंगे। इधर तो कोटक महिंद्रा बैंक के जो सीईओ हैं उदय कोटक जी, तो हमें खुद कह रहे हैं कि सबके साथ एक जैसा बर्ताव मत रखें, शेयरों के साथ, सेक्टर के साथ। अब अगर नीति अपने पोर्टफोलियो की दिशा को सही कीजिए, ये एक संकेत है। उन्होंने कहा कि ये साल जो जा रहा है ये तो अच्छा करके ही गया है, कहीं पच्चीस परसेंट की ग्रोथ, कहीं अड़तालीस परसेंट की ग्रोथ उन्होंने बताई, आप देख के पढ़ लेना है ना। तो हमारी साइकोलॉजी क्या कहती है? हमारी साइकोलॉजी ये कहती है शांति बरतनी पड़ेगी, अच्छी नीतियों को आगे जाना पड़ेगा। और अगर हमें अपनी डेट ऑफ बर्थ यानी कि न्यूमरोलॉजी के बारे में जानना है तो मेरे दूसरे चैनल deep search 6 में आना पड़ेगा, है ना। तो अच्छा, मैंने आपको एक बार ये कहा था कि शेयर बाजार के अंदर जो भी लोग ज्योतिषी के कारण कहते हैं बाजार गिर जाएगा, बाजार उठ जाएगा, वो लोगों को कुछ कुछ समझ नहीं है। मैं फिर से आपको एक चीज़ बताता हूँ। देखो सर, एक व्यक्ति एक के लिए कुछ पूजा पाठ कर सकता है, एक के लिए कुछ न्यूमरोलॉजी की चीज़ें कर सकता है, पर हजारों करोड़ों लोग उनकी दिशा को कैसे जानकर उनके बारे में कैसे वर्क करेगा। तो ये ज्योतिषी इसलिए फेल हो जाते हैं क्योंकि वो सोचते हैं हम सब पे कब्जा कर लें। कब्जा सब पे नहीं हो पाता, कब्जा सिर्फ एक पे होता है। सबसे पहले खुद पे होता है, फिर जो आपको दिखाता है फिर उस पे होता है, उसका माइंड चेंज होगा, फिर धीरे धीरे जो भी जुड़ता जाएगा उसको। ऐसे नहीं होता भाई इतने सारे वर्क कर रहे हैं तो भैया घटना तो घटनी है और घटना अच्छी भी होनी है, क्योंकि जितने भी लोग शेयर बाजार के काम कर रहे हैं उसका कुछ भी ज्योतिषी या न्यूमरोलॉजी कुछ कर सकता, एक पे हो सकता है सिर्फ, सब पे नहीं होगा। इसलिए अंधविश्वास से हमें दूर भी जाना पड़ेगा।
तो मैं उसी हिसाब से आपको नंबर के बारे में बताता हूँ। मैं ये नहीं कहता कि आप उससे अमीर हो जाओगे, बहुत अच्छा हो जाएगा, पर आपका माइंड चेंज हो जाएगा। जब माइंड चेंज हो जाएगा तो आप उस चीज़ में वर्क करने लग जाओगे आगे की तरफ। तो अभी जुड़िए, 7 नवंबर से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। deep search 6 चैनल पर आइए, वहाँ पर comment कीजिए, अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो लिखवाइए और फिर आगे की जर्नी हम स्टार्ट करते हैं। उसके लिए थोड़ी सी मामूली सी फीस है, वो भी आपको वहीं पर ही बता दी जाएगी, ठीक है। तो उसके ऊपर भी हम वर्क करने की स्थितियों के साथ। आज मैंने आपको suzlon Energy की विशेषताएं फिर से उसी हिसाब से बताया जिस हिसाब से न्यूज आई है, और समय तो हमारे पास देना ही पड़ेगा, है ना, वो आपको समझ कर चलना पड़ेगा। उदय कोटक ने हमें आगाह किया है आगे अपने चीज़ों को अच्छा करने की चीज़ों के साथ है, सबकी तरफ एक दिशा से मत देखें। ओला शिकायतों के कारण जो भी जांच उसके अंदर जो भी चीज़ें हो रही थी उससे वो सुधार के आगे बढ़ रहा है और 50 नेटवर्क सेवाएं केंद्र और अपना 500 नियुक्तियां उसने करी है। ये भी एक अच्छी संकेत दिखा रहा है। स्विगी सिर्फ फूड डिलीवरी कंपनी नहीं है, पर इसके माध्यम से वो अपना Quick Commerce का बिजनेस जो वैल्यूएबल बिजनेस है उसको आगे करने की दिशा के अंदर 5 साल के अंदर अपने स्विगी के खुद के फूड डीलर बिजनेस से वो आगे निकल जाएंगे। कंपनी ये कह रही है, ये आपको समझकर चलना है। दूसरा, दिवाली की आपको फिर से बधाइयाँ आप भी दीजिए और एक और बधाई आपको मेरे बर्थडे की देनी पड़ेगी। तो सबकी ऊपर जो वीडियो बनाई है सच्चे दिल से बनाई है, समझने के ऊपर बनाई है, और जो जो व्यक्ति समझता जाएगा वो व्यक्ति आगे बढ़ता जाएगा। किसी को भी खरीदने बेचने की सलाह बिल्कुल भी नहीं है। किसी भी वीडियो को इस तरफ से मत लेना कि आपको कोई शेयर खरीदना या बेचना है। मैं सिर्फ वर्क पे काम कर रहा हूँ, इसके अलावा मेरा कोई भी कैंडल में ये काम नहीं करता, मैं आपको बता दूं। तो सर सच्ची वीडियो देखिए, अच्छी वीडियो देखिए, समझ समझ कर देखिए। तो चींटी को आटे दीजिए, गाय को रोटी दीजिए, अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।